हेलो, हाय, नमस्ते, सत श्री अकाल। आप सभी का स्वागत है आज के इस न्यू वीडियो में। अभी जो हिसाब से मार्केट गिर रहा है तो लोगों के पास क्वेश्चंस हो गए कि कौन से stocks लेना है और कौन से stocks नहीं लेना है। तो मेरे पास भी दो stocks है, इसलिए मैं मेरे क्या बोलते हैं उसको थंबनेल में नाम नहीं रखा हूँ। अगर आपको दो स्टॉक के बारे में जानना है तो वीडियो के एंड तक बने रहना है। इसमें कुछ काफ़ी अच्छे ब्रेकआउट हुए हैं और उसमें एक रिटेस्ट का लेवल्स आने वाले हैं। जैसा कि परफेक्ट अगर ये ऐसे गिरते हुए मार्केट में वो एक थियरी परफेक्ट काम आएगा, ब्रेकआउट और रिटेस्ट। बट हमेशा याद रखना ब्रेकआउट और रिटेस्ट में जो भी आप करोगे ट्रेड, वो ट्रेड के लिए आपको स्टॉप लॉस रखना है, ठीक है। क्योंकि मार्केट का correction अभी एक था, क्या बोलते हैं उसको, एक इंपॉर्टेंट एक लेवल था, लेवल ब्रेक कर दिया है। तो मैं फर्स्ट ऑफ ऑल आपको निफ्टी के बारे में बताऊंगा। तो ये आपके सामने जो है वो निफ्टी का लेवल्स है, ठीक है। निफ्टी का स्पॉट का लेवल है आपके सामने, और आपको जो भी जो आपको राइट साइड में दिख रहा है ना वो इंपॉर्टेंट है। तभी जो इंपॉर्टेंट सपोर्ट था निफ्टी के बारे में ये था, अभी जिसको मैं पिंक करने जा रहा हूँ, ये ब्रेकडाउन दे दिया है। जो लेवल है फोर्टीन थाउजेंड, क्या होता है इसको, फोर्टीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड के आसपास पकड़ सकते हो। तो इंपॉर्टेंट लेवल है, ये ब्रेकडाउन दे दिया उसने, ठीक है। अभी मेरा नेक्स्ट एक्सपेक्टेड है, अगर ये ट्रेंड लाइन को सपोर्ट किया, अभी कौन से ट्रेंड लाइन को सपोर्ट किया कि क्या बोलते हैं इसको, मेरे बुक मार्क के लिए, सॉरी मैं बुक मार्क हमेशा रखता हूँ, आप सभी को पता है जो रेगुलर देखता है, ठीक है। ये जो ग्रीन लाइन है ट्रेंड लाइन, ये ट्रेंड लाइन का मैं वेट कर रहा हूँ। मैंने मेरे काफ़ी बार मेरे ट्विटर पे भी मैंने ये पोस्ट किया चार्ट, चार्ट में कुछ चेंजेस नहीं है, क्योंकि ये देख रहे हैं आपको ग्रीन लाइन, यहाँ पे एक सपोर्ट है इसका, ठीक है। और ग्रीन लाइन का मैं बता रहा हूँ आपको ट्रेंड का, यहाँ पे एक सपोर्ट है, मतलब ये यहाँ का फर्स्ट पॉइंट हो गया, ये मिड पॉइंट हो गया, और अभी थर्ड पॉइंट आने वाला है ग्रीन लाइन का यहाँ पे, ठीक है। जो मुझे एक्सपेक्टेड होगा कि कितना होना चाहिए फोर्टीन थाउजेंड, तो अगर फोर्टीन थाउजेंड पे इसे ये बाउंस बैक करता है निफ्टी, ठीक है, तो ही पॉसिबिलिटीज है। अगर फोर्टीन थाउजेंड ब्रेक करेगा तो इमीडिएट मेरा सपोर्ट होने वाला है निफ्टी का ये वाला, जो आज के डेट में है thirteen thousand six hundred. But anyway काफ़ी डीप हो जाएगा, तो उतना जाने के पहले वेट करते देखते निफ्टी कब बाउंस होता है, बाउंस बैक कैसे करता है। ये आपके सामने जो है मेरा निफ्टी का डेली चार्ट है। तो अब ए बेसिस पे मेरे पास दो stocks है, ठीक है। तो दो स्टॉक का आप वीडियो के अंत तक देखिए, आपको समझ में आ जाएगा। ये आपके जो सामने जो पहला स्टॉक है, ये स्टॉक का नाम है पेनिनसुलर लैंड लिमिटेड। ऐसे मैंने कुछ स्टॉक अभी रिसेंटली दिए मेरे यूट्यूब पे, जिस किसी को देखना जे एस डब्ल्यू इस्पात देख लीजिए, तो बाद में फिर क्या बोलते हैं इसको, और भी कुछ ऐसे थ्री आई इन्फोटेक रिसेंटली है, आर ई सी के बारे में मैंने अपडेट दिया है, पर जिस किसी को इंटरेस्ट हो एक बार देख लेना। ये स्टॉक के बारे में कुछ क्वेरीज आए थे, ओवरऑल मुझे चार्ट में काफ़ी एक बुलिश स्ट्रक्चर दिख रहा है।
जिस किसी को ब्रेकआउट का अगर आइडिया नहीं है तो मैंने कुछ stocks अभी री अभी अभी देखा हूँ, ये सब स्कैन करने के पहले। ये आपके सामने जो चार्ट है इसमें कोई बाई या तो कोई सेल नहीं है। मैं इसके पहले जस्ट जो स्किप करके यहाँ तक आया ना तो मैं उसको ब्रेकआउट का एक चीज़ दिखा रहा हूँ। मैंने अभी एक चार्ट देखा है ए जी सी नेटवर्क। अब देखिए ए जी सी नेटवर्क का टू फिफ्टी एट रुपीज़ से ब्रेकआउट हुआ था। कब ब्रेकआउट हुआ था ये? 2020 में, और एक साल भी नहीं हुआ। ये कितना हो गया? ग्यारह सौ, साढ़े ग्यारह सौ के आसपास हो गया। सो एनीवे ये एग्जाम्पल है, इसमें कुछ है ही नहीं। तो फिर से जो भी कोई स्किप करके आया रहेगा, इसके पहले मैंने एक एजीसी के बारे में बताया था, वो बस वो ब्रेकआउट का एक चीज़ बता रहा, ठीक है। अभी जो पेनिनसुला लैंड के बारे में जो मैं स्टॉक बात करूंगा, वो स्टॉक का ये प्राइस है आज के डेट में सेवन रुपीज़ ज़ीरो फाइव पैसे, ठीक है। इसमें काफ़ी सारे इफ्स एंड बट्स है। अभी मैंने कल रिसेंटली एक मैंने स्टॉक के बारे में अपडेट दिया था, वो स्टॉक एक बार देख लेना, जे एस डब्ल्यू इस्पात, उसके बारे में भी मैंने कुछ हुआ था ब्रेकआउट और रीटेस्ट पर, उसमें एक ब्रेकआउट के बाद ही ट्रेड करना है। बट एनीवे मैं ज़्यादा बोलूँगा नहीं, जिस किसी को देखना वो देख सकते हो। तो अब इसमें जैसा कि मैं आपको स्टार्ट में हुआ था कि रीटेस्ट में अगर जिस किसी को लेना है, फिर से दो लेवल्स हो गए, या तो ब्रेकआउट पे हो गए या तो रीटेस्ट पे हो गए। ब्रेकआउट इसीलिए क्योंकि आपको जो भी मैंने एक बताया है, काफ़ी सारे एग्जाम्पल्स मैंने रिसेंटली बताया, कल मैंने एक ट्विटर पे मेरे बताया था, नहीं वो रहने दीजिए, जिस किसी को देखना वो देख लीजिए उस पर जाके, उसमें मैंने स्टॉक का नाम नहीं बताया था। तो अब जो स्टॉक का प्राइस है, ये स्टॉक अगर सबसे बेस्ट रिटेस्ट वैल्यू इसका कब होगा पता है आपको? यहाँ पे होगा, जो आज के डेट में पाँच रुपये चालीस पैसा चालू है। तो रिटेस्ट कहाँ तक आपको लेना है? यहाँ तक लेना है आपको फोर रुपीज़ एटी पैसे, ठीक है। फोर रुपीज़ एटी पैसे का स्टॉक का आपको ये अगर फोर रुपीज़ एटी पैसे तक मतलब जाता है तो चार रुपये अस्सी से लेके पाँच रुपये के बेच में, नहीं चार रुपये अस्सी पैसे से लेके पाँच रुपया पचास पैसा, तो आपको इतना के लेवल में अगर रिटेस्ट के वैल्यू में मिलता है तो ये काफ़ी अच्छा वैल्यू होगा लेने के लिए, ठीक है। तो एक बार फिर से चार रुपये अस्सी पैसे से लेके पाँच रुपये बीस, या अभी मैंने कितना लेवल बताया, वो एक लेवल है चालीस से पचास पैसे के बीच में, उसमें लेना है आपको, आपको स्टॉप लॉस रखना है चार रुपया पच्चीस पैसा, ठीक है। ये आपका रिटेस्ट का एक वैल्यू होगा। और ब्रेकआउट का इसमें क्या होगा, इसमें पेनिनसुला लाइन में ब्रेकआउट का कुछ और वैल्यूज होगा, ठीक है। ये मेरे को दिख रहा है आपको ग्रीन लाइन, ये ग्रीन लाइन भी एक इमीडिएट रेजिस्टेंस होने वाला है सात रुपया सिक्सटी एट पैसे, तो सात रुपया पचास पैसे से लेके आठ रुपये के बीच में एक इमीडिएट रेजिस्टेंस होने वाला है। तो जो भी कोई अगर रीटेस्ट पे लेगा, जो मैंने इसके पहले आपको लेवल्स बताया विद स्टॉप लॉस के बाद बात, तो उसको इमीडिएट अगर आप लोगे तो आपको यही लेवल दिखने वाला है resistance as an immediate target, सात रुपया साठ पैसे से लेके आठ रुपये के आसपास। इसका अच्छा खासा कब ब्रेकआउट होगा, जो ये ब्लू वाला लाइन है, कौन सा ब्लू वाला लाइन है यहाँ पे, ठीक है, जो आठ रुपये पंद्रह पैसा है, तो ये वीकली टाइम फ्रेम है, तो अगर वीकली क्लोज होने देंगे तो इसमें अगर आपको मिला तो काफ़ी अच्छा है, नहीं तो वीकली जब क्लोज होता है ब्रेकआउट के बाद जब वापस रिटेस्ट का एक मौका आता है तो भी काफ़ी अच्छा मौका होगा आपको, ठीक है। और उसको आपको जब ब्रेकआउट पे लोगे तो आपको स्टॉप लॉस क्या रखना है, ये स्टॉप लॉस रखना है जो है एक मिनट, मैं इसका भी एक स्टॉप लॉस ड्रॉ कर देता हूँ आपके सामने, ठीक है। ये स्टॉप लॉस काफ़ी अच्छा रहेगा, जो यहाँ पे दिख रहा है छः रुपये अस्सी पैसा, मतलब छः रुपये सत्तर पैसे से लेके साठ पैसे के बीच में आप ले सकते हो, रख सकते हो स्टॉप लॉस, ठीक है। तो आइदर आप रिटेस्ट पे लीजिए, जो मैंने आपको इसके पहले लेवल बताया डेली में, या तो आप वीकली का जब ब्रेकआउट होता है तभी लीजिए, ठीक है। तो इसमें मैंने जैसे कि आपको एक एजीसी नेटवर्क के बारे में स्टार्ट में बताया था, वो ब्रेकआउट जो भी होते हैं वैसे, पर याद रखना कि हर स्टॉक में वैसे ब्रेकआउट होना कंफर्म नहीं है। तो ओवरऑल इसका नेक्स्ट रेजिस्टेंस क्या है, अगर ब्रेकआउट या तो रीटेस्ट पे, आप रीटेस्ट पे लोगे तो ये आपका इमीडिएट जो टारगेट होता वो तो एक बार वो होगा सपोर्ट पे, और एक रेजिस्टेंस पे लोगे तो आपको इमीडिएट टारगेट क्या होगा, immediate target in the sense immediate resistance. मुझे as of now Peninsular Land में ये दिख रहा है मुझे, अगर सब सही से चला तो बारह रुपये से लेके पंद्रह रुपये के बीच में आपको पॉसिबिलिटीज हो सकता है पेनिनसुलर लैंड में, ठीक है। अगर इसका ओवरऑल स्ट्रक्चर देखने जाएगा तो मंथली में दिख रहा है आपको, ये जो ये जो ब्लू वाला लाइन था, जिस किसी ने नोटिस नहीं किया रहेगा, अभी मैं इसको पिंक करता हूँ, एक बार अगर जाके नहीं चलो ब्राउन करता हूँ, एक बार जाके पीछे जाके देख सकते हो, जब मैंने डेली में लेके गया था तो काफ़ी अच्छा ये था, क्या बोलते हैं इसको, काफ़ी अच्छी जगह से उसने बाउंस बैक किया है। बाउंस बैक मतलब ये पहले का जो ब्राउन वाला लाइन था काफ़ी इंपॉर्टेंट इसका पहले रेजिस्टेंस हुआ करता था, ठीक है। तो जिस किसी को इंटरेस्ट हो एक बार जाके स्किप करके देख लीजिए, क्योंकि मैं भी कुछ वीडियोस में काफ़ी कुछ दिखाया हूँ पर लोगों को ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं है, या तो उनको मार्केट गिरने की वजह से डर है, या तो मार्केट पता नहीं अभी, बट हमेशा याद रखना है जब सब डरते हैं तभी आपको स्टॉक लेना है। अगर पेनिनसुलर लैंड में सब सही चला, अगर आप स्टॉप लॉस के साथ लेते हो, सब सही चला, मैंने आपको इसके पहले टारगेट बताया था, अगर वो टारगेट सब अचीव होता तो मेरा इमीडिएट टारगेट ये होने वाला है थर्टी एट के आसपास, ठीक है। तो इसमें थर्टी एट के आसपास मैं आपको दो रजिस्टेंस बताऊंगा, दिख रहा है आपको यहाँ पे, तो आपको ये दो लाइन मिल गए यहाँ पे, एक ये रेजिस्टेंस मिल गया और एक ये रेजिस्टेंस मिल गया। तो थर्टी फाइव से लेके फोर्टी के बीच में पेनिनसुलर लैंड के बारे में पूरा पॉसिबिलिटीज़ है, बट याद रखना पॉसिबिलिटीज़ और होना दोनों डिफरेंट है। तो आप जो भी काम करोगे स्टॉपलॉस के साथ करना, अगर स्टॉक नीचे गिरता है तो फिर आप डरना नहीं, डरना नहीं इन the sense stop loss तो रखे हो ना, तो स्टॉपलॉस के बेस पे आप काम करोगे, उसके बिना काम करने में कोई सेंस नहीं, क्योंकि एक स्टॉक काफ़ी मतलब देखा ना आपने जो भी मैंने मंथली टाइम फ्रेम बताया काफ़ी स्टॉक ऊपर था और उसके बाद काफ़ी नीचे आ गया है। तो जो भी कीजिए स्टॉपलॉस के साथ कीजिए। और ये दूसरा स्टॉक है, स्टॉक का नाम है बिरला कॉर्पोरेशन लिमिटेड। काफ़ी अच्छा ब्रेकआउट हो गया है, ब्रेकआउट के बाद रिटेस्ट होके रिटेस्ट के बाद भी फिर से ये ऊपर गया। तो रिटेस्ट का लेवल कौन सा है, लेवल इन the sense ये वाला है, ग्रीन वाला जो 805 के आसपास दिखा रहा है। तो अगर ये देखने के बाद आप स्किप करते हो, जो भी करते हो वो आपके ऊपर ही है। तो बेस्ट बाइंग लेवल अगर मार्केट करेक्ट होता है तो जो करंट मार्केट प्राइस है eight hundred and seventy eight rupees से लेके कहाँ तक जाना है आपको, 710 तक, और 700 रुपये का स्टॉप लॉस रखना है, ठीक है।
तो याद रख लीजिए 878 से लेके सात सौ रुपया आपको 178 का रेंज है और टोटल आपको स्टॉप लॉस रखना है सात सौ रुपया। ये बिरला कॉर्पोरेशन लिमिटेड का ओवरऑल एक रेंज है बाइंग करने का, ठीक है। इसमें आपको एक छः से सोलह का दिख रहा है लेवल, वो भी काफ़ी अच्छा है। तो जिस किसी के पास लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड रखा है तो आप छः सौ रुपये का स्टॉप लॉस पकड़ के चलिए। अभी ये दोनों लाइन का मैं कलर चेंज करने वाला हूँ, नहीं फिलहाल तो एक ही लाइन का कलर चेंज करने वाला ब्राउन, तो आप ये लाइन जब आगे बढ़ेगी वीडियो में तो इसका इंपॉर्टेंस देख लेना। तो फर्स्ट ऑफ ऑल ये स्टॉक काफ़ी अच्छा ट्रेंड में चल रहा है, मैं आपके सामने एक ट्रेंड ड्रॉ किया है, काफ़ी अच्छा ट्रेंड है, ठीक है। तो अब इसमें हमको एक चीज़ काफ़ी अच्छा दिखा है, अभी ये जो होता है जो रिटेस्ट वाला फंडा, ये दिख रहा है आपको एक ग्रीन लाइन, यहाँ पे इसने ब्रेकडाउन दिया था, ठीक है। ये पहले का ब्रेकआउट लेवल है, मैं आपको थोड़ी देर में समझाता हूँ कौन सा ये, ये एरो पे ध्यान दीजिए। अभी एरो का कलर कर दूंगा मैं फिलहाल, क्योंकि अभी मैं एरो भी काफ़ी कर रहा हूँ, ये ब्राउन कलर, ठीक है। तो ये स्टॉक ने कहाँ पे रिटेस्ट लिया पता है आपको, यहाँ पे लिया, जिस किसी ने देखा रहेगा ट्रेंड लाइन पे ध्यान दिया रहेगा तो, ठीक है। ये आपको दिखा, ये ट्रेंड लाइन पे इस स्टॉक ने वापस से बाउंस बैक किया है। तो अभी ये ट्रेंड लाइन का मैं डॉट करने जाऊँगा तो यहाँ पे एक हो गया, और ये स्टॉक का ट्रेंड लाइन यहाँ पे दिख रहा है, दो तीन, यहाँ पे कुछ काफ़ी, तो ये trend line as of now काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। तो ये हो गया स्टॉक का ओवरऑल ब्रेकआउट और रिटेस्ट, ठीक है। ब्रेकआउट और रिटेस्ट मतलब इस स्टॉक ने कहाँ से रिवर्स बैक किया, जो ट्रेंड लाइन था वो रिवर्स किया। तो अभी ये स्टॉक का मैं आपके सामने एक चैनल ड्रॉ कर रहा हूँ, ठीक है, और ये है हो गया चैनल। तो फिर से चैनल में कुछ अप्स एंड बट्स है, अभी इसको फिलहाल तो करूँगा नहीं, अनटिल अनलेस मुझे ढंग से रिस्पॉन्स कभी कभी आते नहीं तो फिर ना डीमोटिवेट जैसा लगता है, क्योंकि इतना मेहनत करने में कोई सेंस नहीं बनता है। तो ये आपके सामने जो है, इसको मैं अभी डार्क कर रहा हूँ, ये है लेवल आठ सौ पाँच रुपये का। तो जो आठ सौ पाँच रुपये का लेवल था, वहाँ से ये ब्रेकआउट करने के बाद ये स्टॉक ने रिटेस्ट किया है कहाँ पे, इस ट्रेंड लाइन पे, ठीक है। तो बिरला कॉर्पोरेशन का जो मंथली टाइम फ्रेम में कुछ ऐसा दिखता है, ये ट्रेंड लाइन जो भी मेरे कोई वीडियोस रेगुलर देखते होंगे उनको पता होगा कि मैं ट्रेंड लाइन में काफ़ी ज़्यादा काम करता हूँ, काफ़ी ज़्यादा काम करता हूँ और ऐसे ट्रेंड लाइन्स मेरे काफ़ी जो स्ट्रॉन्ग होते हैं वो स्ट्रॉन्ग मतलब वो ऐसे ट्रेंड लाइन्स पे काफ़ी काम करता हूँ इन द सेंस, और ऐसे ज़्यादा चलते हैं। तो अभी जो भी स्टॉक इस किसी ले गए जो रेंज बोला है ओवरऑल इसका वीकली स्ट्रक्चर में और उसका टारगेट, ठीक है। तो आपको ये <clears throat> सॉरी ब्राउन और ग्रीन दोनों लाइन का मैंने इंपॉर्टेंस बता दिया है। ये वीकली है तो वीकली अभी तक क्लोज हुआ नहीं है, ये याद रखिए, ठीक है। तो ब्राउन लाइन आपको दिख रहा है यहाँ पे, उसका ज़्यादा इंपॉर्टेंस देखने गए तो यहाँ से हम कनेक्ट कर सकते हैं। पहले कुछ काफ़ी अच्छे इसके सपोर्ट हुआ करते थे, यहाँ पे दिख रहा है आपको, यहाँ पे सपोर्ट, बाद में यहाँ पे सपोर्ट पे ब्रेकडाउन और बाद में यहाँ पे फिर से यहाँ पे। तो एनीवे ये ब्राउन लाइन भी एक इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैंने जिस किसी ने लॉन्ग टर्म के लिए लिया है उसको छः सौ रुपये का स्टॉप लॉस बना के रखी है। तो ओवरऑल इस टारगेट, इस टॉप का जो रेंज लेने वाला है, यहाँ से मैं गिर रहा हूँ चार सौ रुपये से लेके आठ सौ रुपया। तो मुझे बिरला कॉर्प में अगर सब सही चला स्टॉप लॉस के साथ लोगे तो हज़ार रुपया और बाद में बारह सौ के आसपास मुझे ये स्टॉक दिख रहा है। और हज़ार और बारह सौ रुपया क्रॉस करेगा तो ये ट्रेंड लाइन दिख रहा है आपको, जो मैंने मंथली में आपको कनेक्ट कराया था, दिख रहा है ये टॉप।
ये टॉप का है, बट ये टॉप अभी मैं नहीं बताऊंगा, ये जब मैं आगे जाएगा जैसा stocks, जैसा कि मैं हमेशा पार्ट टू थ्री बताता हूँ, जैसे जैसे मेरे stocks है तो तब मैं वैसे के वैसे बताऊंगा, अनटिल अनलेस ये जो मैंने टारगेट बताया वो टारगेट पे बने रहिए। तो ये दो स्टॉक है, जब भी भी मार्केट करेक्ट होता है तो ये स्टॉक आप लीजिए। तो एक आपके सामने बिरला कॉर्प है, दूसरा स्टॉक था पेनिनसुला लैंड। ये दो स्टॉक रेंज में लीजिए, स्टॉपलॉस के साथ लीजिए, ठीक है। और उतना ही काम कीजिए, उतना ही स्टॉक लीजिए रात को जितना उतने में नींद आ सके। ज़्यादा ज़्यादा स्टॉक लोगे, ज़्यादा लोगे तो बाद में हमको परेशानी होगा, ठीक है। तो फिर से जिस किसी को वीडियो पसंद आएगा तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिए। मेरा नया यूट्यूब का चैनल है, आपको ला, लाइक और सब्सक्राइब करना है तो आप कर सकते हो। तो ओवरऑल ये मेरा नया यूट्यूब का चैनल है, जिस किसी को पसंद होगा लाइक और सब्सक्राइब कर सकते हैं। यूके यूएसए कमोडिटी रिलेटेड है, और जो भी आप काम करोगे ये मेरा डिस्क्लेमर है, एक बार डिस्क्लेमर ज़रूर पढ़ लेना।